हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 6 जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी worksheet नंबर 22 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 10 दिसंबर 2020। आज की worksheet में भी हम डेसिमल्स ही करने वाले हैं, लेकिन आज हम किसकी बात करेंगे, आज हम हंड्रेड की बात करेंगे। लास्ट worksheet में हमने टेंथ की बात की थी, की थी ना इसकी बात, इसी को समझा था। आज हम हंड्रेड को समझेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पर फिर आपको वही दो जने दे रखे हैं, एक संजय और एक राकेश है। अब ये दोनों ना अपने रूम की लेंथ को मेजर कर रहे हैं। तो जो संजय का रूम है वो इतना इतना है, ठीक है, और जो राकेश का रूम है वो इतना है। अब एक मीटर एक सेंटीमीटर है, है ना, यहाँ पर मीटर है, ये गलती से सेंटीमीटर लगा हुआ है, ठीक है। अब वो आपसे कह रहे हैं can you express this length in metre using decimal, क्या आप इसको मीटर में एक्सप्रेस कर सकते हो डेसिमल में लगा के, मतलब। तो देखो जो संजय है उसके रूम की जो लेंथ दे रखी है वो आपको इतनी दे रखी है, तो ये तो पहले से ही मीटर में है, हमको सिर्फ इसको मीटर में बदलना है, ठीक है। और जो राकेश है उसके रूम की लेंथ आपको इतनी दे रखी है, तो ये तो पहले से ही मीटर में, हमको सिर्फ इसको बदलना है, है ना। अब देखो सेंटीमीटर को मीटर में बदलना है, तो वन सेंटीमीटर में ना वन अपॉन हंड्रेड मीटर होते हैं, ठीक है। या फिर मैं इसको ये भी बोल सकती हूँ और वन हंड्रेड, ठीक है, अगर मैं इन वर्ड्स में बोलूँ तो मीटर होते हैं। या फिर अगर मैं इसको डेसिमल में लिखूं तो उसको मैं ये भी लिख सकती हूँ जीरो पॉइंट जीरो वन मीटर होते हैं। ये मैं वन सेंटीमीटर की बात कर रहा हूँ, लेकिन मुझको बदलना किसको है, मुझको तो 25 सेंटीमीटर और 75 सेंटीमीटर को बदलना है, है ना। तो देखो लेंथ ऑफ संजय's रूम कैसे आएगी, इतनी देर रखी थी मैंने, इस सेवन को ऐसे ही रहने दिया क्योंकि ये पहले से मीटर में था, इसको बदलना है, इसका मतलब इसको हंड्रेड से डिवाइड कर दूं, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो मैं इसको ये बोल सकती हूँ ना seven metre and twenty five hundred of metre, metre का ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ऑफ मीटर, ठीक है। तो इसको लिखेंगे कैसे, सेवन पॉइंट टू फाइव। अब देखो जो ये यहाँ पर टू है ना, ये आपका टेंथ टी एच वाला टेंथ ये वाला प्लेस है, और जो ये फाइव है ये आपका हंड्रेड प्लेस है, ठीक है। अब यहाँ पर सेम वही रा, राकेश का आपको five metre seven seventy five centimetre था ना, तो सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, तो five metre and seventy five hundred of metre, तो उसको आप लिखोगे कैसे, यहाँ पर फाइव आएगा, फाइव पॉइंट सेवन फाइव, आगे लगा दोगे मीटर। तो देखो आपने मीटर में भी बदल दिया और डेसिमल में भी कन्वर्ट कर दिया, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ कह रहा है व्हाट इज थर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स, तो थर्टीन पॉइंट सेवन सिक्स क्या है, तो अगर आप डेसिमल के पहले वाला नंबर देखो तो वो क्या था, होल नंबर पार्ट था, जैसे हमने लास्ट worksheet में किया था, सेम वही है। अब अगर आप ये डेसिमल के बाद वाला नंबर देखो, there are two digits on the right side, ये वाली, ठीक है, the seven is in the tenth position, इसे बोलते हैं टेंथ, जो हम लास्ट worksheet में करके आए हैं, और इसको बोलेंगे हंड्रेथ।
ठीक है, and six is the hundred position. तो सो 13.76 इज 13 तो पूरा है, 13 एंड इसको लिखेंगे कैसे, seven tenth and six hundred, ठीक है। अब अगर इसको टेबल में लिखना हो तो, तो टेबल की थी ना हमने, वन टेंस हंड्रेड तो इधर होते हैं, ये तो हम बचपन से यही वाली टेबल करते हैं। अब इधर वाले कैसे होते जाएंगे, टेंथ हंड्रेथ, ठीक है, आगे होगा तो थाउजेंथ, अभी वो है नहीं तो अभी हम हंड्रेड तक ही लिखते हैं। तो अभी अगर इसको लिखना हो तो क्या करूं, तो टेंथ नंबर पे था सेवन, हंड्रेथ नंबर पे था सिक्स, ठीक है, और ये थर्टीन ये रहा वन सौ टेंस, ठीक है ना। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है write each of the following as decimal, आपको डेसिमल में लिखना है। तो सेवन अपॉन हंड्रेड है, तो इसको हम कैसे लिखने वाले हैं, तो डेसिमल के बाद सेकंड वाले नंबर पे आता है ना ये हंड्रेड, तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन ये बन गया मेरा, किसमें, डेसिमल फॉर्म में। और ये अभी हम पीछे संजय और राकेश वाला भी करके आए हैं। अब इसको कैसे लिखेंगे, तो हमने उनके रूम का लिखा था ना, तो इसको कैसे लिखेंगे, 25.23 हो गया कन्वर्ट ये डेसिमल में। सेम इसको कैसे करने वाले हैं हम, अब इसको 7.3 लिख दें, नहीं ये गलत हो जाएगा। क्यों, क्योंकि जो डेसिमल के बाद वाला नंबर है वो टेंथ नंबर होता है, हमको तो डेसिमल में करना, नीचे यहाँ हंड्रेड दे रखा है, तो कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे 7.03, आ गया ना थ्री हंड्रेड नंबर पे, ठीक है, और टेंथ नंबर पे क्या आ गया, जीरो, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर टू है, write the following decimals in table, table में पुट करना है बस। तो ए, ठीक है, अच्छा एक सेकेंड, मैं अभी यहाँ ए नहीं लिखती हूँ, इसको हटा देती हूँ, ठीक है। देखो ये है 12.67, तो सिक्स वाला जो है वो टेंथ नंबर पे आएगा और सेवन वाला हंड्रेड पे आएगा, तो पहले हम वो लिख देते हैं, ठीक है। और ये क्या हो गया, ये वन सौ टेंस, तो ये वन सौ टेंस, ठीक है। उसी तरीके से आप ये भी बहुत आसानी से कर दोगे। अब बात आती है इसकी, तो ये तो आपने लिख दिया कि पॉइंट के बाद वाला जो नंबर है राइट साइड पे थ्री, वो आपका टेंथ पोजीशन पे है, और जो फोर वाला है वो हंड्रेड पे है। अब ये वाला जो वन है, ये लिखा हुआ है ना, ये वाला जो वन है ये वंस पे आएगा, तो मैंने वंस पे लिख दिया। इसको बोलते हैं टेंस, तो मैंने टेंस पे लिख दिया। इसको तो लेकिन हंड्रेड बोलते हैं, और हंड्रेड का कॉलम तो आपके में दिया ही नहीं है, तो आप इसको आगे बढ़ा देना, ठीक है। और यहाँ पर लिख देना पूरा हंड्रेड, ठीक है ना, और यहाँ पर ये ऐसे हंड्रेड। अब यहाँ पर आप क्या लिख दोगे, वन लिख दोगे, ठीक है। तो अब आपके पास ए पार्ट ही हो गया, बी पार्ट ही हो गया और सी पार्ट ही हो गया। तो ये टेबल यहाँ से ऐसे आगे बढ़ जाएगी थोड़ी सी, ठीक है ना। तो इसी के साथ आपकी worksheet भी खत्म हो गई, worksheet नंबर 22। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.